तो आज मैं आपके साथ शेर करूँगी ये रस्यदार अर्बी की सबजी रस्यदार अर्बी की सबजी बनाना बहुत ज़्यदा असान है और ये बहुत जल्दी से बन के त्यार हो जाती है तो आईए हम शुरू करते हैं सबसे पहले हमने यहाँ पर ली है अर्बी अर्भी हमने 500 ग्राम के करीब ली है और इनको हम अच्छे से छील लेंगे और इसको हम गोल-गोल तरीके से कट कर लेंगे आप देख सकते हैं इसके पीसिस हमने मीडियम रखे हैं ना जादा बड़े हैं ना जादा छोटे तो पीसिस अच्छे से कट हो चुके हैं इसको हम अच्छे तरीके से वाश कर लेंगे और हमने वाश करके इसको रख दिया तो अब आते हैं मसाला बनाने के त्यारी करते हैं यहाँ पर हमने तीन हरी मिर्ची ली है जिसको हमने अच्छे तरीके से कट कर दिया यहां पर हमने दो टमाटर लिये है जिसको हमने कट किया है और यहां पर दो लिये है हमने प्याज तो तीनों चीजों को अच्छे से कट करके हमने अलग बाउल के अंदर रख दिया है अब यहाँ पर हम तेल को गरम करते हैं तो सबसे पहले हमने कुकर के अंदर दो चमचे सरसो का तेल लिया है और जब हमारा तेल अच्छे तरीके से गरम हो गया है इसमें धुआ उटनी शुरू हो गया है तो हमने एट करा है एक चमच जीरा पाउडर जीरा टालने के बाद हमने इसके अंदर एट किया है एक चमच सरसो उसके बाद हमने आदी शोटी चमच जीरा डाले है मेथी के दाने और एक शोटी चमच जीरा हमने डाला है अजwाइन तो इन सभी चीजों को हमें गोल्डन ब्राउन करना है और अब ये भुन चुकी है, तो इसके अंदर हम एट करेंगे प्याज, तो प्याज भी हमने एट कर दिया है, प्याज को अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन करेंगे, आप देख सकते हैं, प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुके है, तो अब बात आती है टमाटर की, टमाट यहां पर हम डालेंगे डेट चोटी चमँछ धनिया पाउडर, इसके अदर मिक्स करेंगे, मसालगे और मसाला हम आज के उपर भुन Christina अज़ा है, पानी भी एड़ कर दिया है मसाला आप देख सकते हैं इसके अंदर एक बॉइल आ चुका है तो इसके अंदर हम एड़ करेंगे हमारी अर्भी अर्भी हमने इसके अंदर एड़ कर दी है और उसको हम अच्छे तरीके से मसाले के अंदर मिक्स कर देंगे मसाले के अंदर अर्भ को हम कुकर के उपर विसल लगाएंगे और इसको कम से कम हमें 4 साथ से 5 सीटी इसके अन्डर लगानी और अर्भी अच्छे तरीके से तोटि पा रही है तो हम ने इसको देखा है तो अर्भी बिल्कुल पक चुकी है हमारी अर्भी की सब्जी रेडी हो चुकी है तो अब इसको हमें ज्यादा पकाने की जरूरत नहीं है अगर आप इसके अंदर ज्यादा ग्रेवी पसंद नहीं करते तो आप इसको हम सूखी भी सर्फ कर सकते है तो हमने यहाँ पर इसको आज रस्यदार बनाया है तो इसमें हमने थोड़ा पानी रखा है तो अर्भी के सब्जी हमारी रेडी है आप इसको सर्फ करें गरम-गरम फुलकों के साथ में और आपको आज की रेसिपी कैसी लेगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शने बता सकते है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगए हो तो लाइक करें चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को जाद स्यादा शेयर करें